Welcome back to streamers, आज का दोआ है जैसा खाना खाई ये, तैसा ही मन हुए जैसा पानी पी जी ये, तैसी बानी हुए अर्थात कभी दास जी कहते हैं कि जब आपकी संगती अच्छी होगी आप अच्छे लोगों से घिरे में होंगे तब एक सकारात्मक उर्जा उत्पन होती है उस सकारात्मक उर्जा से ही आप सफलता के पत पर अग्रेसर हो पाते हैं और धीरे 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 करके आपको सफलता प्राप्त हो जाती है वो इस दोहे में कहते हैं कि आप जैसा भोजन खाते हैं आपका मन वैसा होगा, जैसा पानी पीएंगे, वैसी आपकी बानी होगी, ये उन्होंने एक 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 जामपल दिया है, तो ये एक जामपल आपको बेसिकली संगती समझाने के लिए ही थी, कि अगर आप अच्छी रोगों के बीच में होंगे, तो आपकी सफलता होगी, आपको सकरात्मक उर्जा प्राप्त होगी और आप उसे ही आस-पास भी भिखेरेंगे. Kabhi Dasji in this couplet narrates that, if a person is surrounded by good people, his near and dear ones have good vibes, then what will happen? Positivity will be spreading from a person to another person, which will indirectly make the surrounding, the environment of that person positive. And once that environment becomes positive, it is definitely, the person is definitely gonna be successful in life. With this I conclude, thank you.